यह कहानी एक छोटे से गांव से जुड़ी है, जहां एक बहुत ही गरीब परिवार रहता था। इस परिवार में एक लड़की थी जिसका नाम रीमा था। रीमा का परिवार अपनी रोजीरोटी के लिए बहुत मेहनत करता था, परंतु गरीबी के कारण रीमा को शिक्षा और सुखी जीवन का मौका नहीं मिल पाया। रीमा बचपन से ही पढ़ाई में रुचि रखती थी, लेकिन उसके पास पुस्तकों के लिए पैसे नहीं थे और स्कूल जाने के लिए भी वह संभावना नहीं थी। इसके बावजूद रीमा का मन अपार ज्ञान और सफलता की तलाश में लगा रहता था। एक दिन गांव में एक सामाजिक कार्यक्रम हुआ, जहां एक अखबार के संपादक ने एक प्रतियोगिता का आयोजन किया। इस प्रतियोगिता में सभी छात्र छात्राएं भाग ले सकते थे और विजेता को एक पढ़ाई का इंटरनेट कनेक्शन मुफ्त मिलेगा। रीमा ने उस प्रतियोगिता में हिस्सा लेने का फैसला किया। वह खुद को पढ़ाई में समर्पित करके लंबी रातों में तैयारी करने लगी। दिन रात मेहनत करने के बावजूद उसे लगता था कि उसकी संघर्षों की कोई मान्यता नहीं होगी। परंतु प्रतियोगिता के दिन आते ही रीमा ने अद्भुत ढंग से प्रदर्शन किया। उसने जीतकर अपने घर को गर्व से भर दिया। उसे पढ़ाई का इंटरनेट कनेक्शन मिला, जिससे वह अब दूसरे लोगों की सहायता कर सकती थी। बड़ी होकर रीमा ने अपने अद्भुत संघर्षों के बावजूद एक उच्च शिक्षा हासिल की और सामाजिक दायित्वों की पूर्ति की। उसकी कहानी गांव के लोगों के बीच प्रेरणा का कारण बनी और उसने अपने परिवार की स्थिति को सुधार दिया। इस कहानी से हमें यह सीख मिलती है कि कठिनाइयों और संघर्षों के बावजूद संघर्षशील लोग अपने लक्ष्यों को प्राप्त कर सकते हैं। यदि हम सही दिशा में आगे बढ़े और समर्पित हो जाएं, तो हम अपने सपनों को साकार कर सकते हैं।